Piyush Jain की कोर्ट में पेशी हो चुकी है। इस वक्त की ये बड़ी खबर कानपुर से, Piyush Jain को कोर्ट में पेश किया गया है। Piyush Jain को स्पेशल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में पेश किया गया है। इससे पहले मेडिकल कराया गया था और अब ये बड़ी जानकारी दे रहे हैं, Piyush Jain की रिमांड की मांग की जाएगी। अधिकारी जहां कई सवाल पूछना चाहते हैं Piyush Jain से, ये जो अकूत संपत्ति, ये जो भंडार मिला है, खजाना मिला है, आखिर इसके जवाब अब Piyush Jain को देने होंगे और इसी बाबत आज मांग की जाएगी रिमांड की। तो कोर्ट में पेश हो चुके हैं Piyush Jain. इस वक्त की बड़ी खबर इस मामले में कानपुर से बता रहे हैं, Piyush Jain को स्पेशल मजिस्ट्रेट की कोर्ट में पेश किया गया है और रिमांड की मांग की जाएगी। और रतीश हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रतीश, और क्या जानकारी है?
देखिए, Piyush Jain को सुबह से कहा जा रहा था कि मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। अब से कुछ देर पहले मजिस्ट्रेट स्पेशल कोर्ट में उनको ले जाया गया है और रिमांड की मांग की जा रही है। जो अभी कोर्ट के अंदर की जो कार्रवाई चल रही है, बाहर जो खबर आ रही है वो यही है कि 14 दिन की रिमांड की मांग की जा रही है ताकि सघन और गहन पूछताछ की जा सके और जो तमाम बातें हैं जिन पर से अभी पर्दा नहीं उठ पाया है उन पर पर्दा उठना जरूरी है, इसलिए पूछताछ बेहद जरूरी हो जाती है। तो अब से कुछ देर पहले ही Piyush Jain को लेकर के आया गया है। इससे पहले जब वो काकादेव थाने में थे, काकादेव थाने से उन्हें हैलट अस्पताल ले जाया गया था, जहां पर उनका मेडिकल कराया गया था। इसके बाद उन्हें उर्सला अस्पताल ले जाया गया, जहां पर कोविड की जांच की गई, एंटीजन जांच की गई थी और उसके बाद ही जब उसका रिपोर्ट निगेटिव आ गया, उसके बाद ही उन्हें अब कोर्ट में स्पेशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जा रहा है और रिमांड की कोशिश की जा रही है। जी
जी, और रतीश, जो अभी तक सबूत मिले हैं Piyush Jain के खिलाफ, उससे ये साफ है कि कोर्ट आसानी से इतने दिन की रिमांड दे देगा?
देखिए, कर चोरी की बातें सामने आई हैं कि बड़ी टैक्स चोरी की गई है Piyush Jain के तरफ से, क्योंकि 5 करोड़ का टर्नओवर करने वाली कंपनी के पास से, के मालिक के पास से 250 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति कहां से आई, ये अकूत संपत्ति कहां से अर्जित की गई, जो दीवारों में, फर्श में, सीलिंग में, गोदाम में, फैक्ट्री में, तमाम जगहों पर छिपा छिपा के रखी गई थी। और इसके लिए ये माना जा रहा है कि रिमांड पर दिया जाएगा और रिमांड भी उपयुक्त समय की दी जाएगी ताकि जो तमाम सवाल हैं, अनसुलझे रहस्य हैं, उन पर से पर्दा उठाया जा सके। इसलिए Piyush Jain का पहले न सिर्फ मेडिकल कराया गया, मेडिकल की रिपोर्ट्स इकट्ठा की गई और उसके बाद अब इन रिपोर्ट्स को कोर्ट के सामने रखते हुए, मजिस्ट्रेट के सामने रखते हुए ये दलील दी जाएगी कि पूछताछ करनी है, लंबी फहरिस्त है सवालों की, उन सभी के जवाब चाहिए और इसीलिए रिमांड की अवधि भी लंबी होनी चाहिए। जी
जी, और रतीश, कितनी देर तक इस पर फैसला आ सकता है, कितनी देर तक अभी कोर्ट में ये सुनवाई चल सकती है?
देखिए, कार्रवाई कोर्ट की है और जज पर डिपेंड करता है कि वो कितनी देर में दलील सुनकर के अपना फैसला देंगी और रिमांड की कितने दिनों की देंगी। लेकिन दोनों तरफ के वकील हैं जो आमने सामने हैं, अपनी अपनी दलीलों को दे रहे हैं और स्पेशल मजिस्ट्रेट के सामने उन्हें पेश किया गया है और Piyush Jain की रिमांड देने की कोशिश डीजीआई के अधिकारी कर रहे हैं।
ठीक
जी।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया रतीश इस पूरी जानकारी के लिए।